तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के बारे में। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि जब हम इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वहाँ पर जो है क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होने वाला है, उसके लिए हमें जो है क्या-क्या पहले से तैयारी करना पड़ेगा, ये स्कीम जो है किन-किन लोगों को बेनिफिट होने वाला है, किन-किन लोगों को मिलने वाला है, उसके बाद हमें जो है ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, इसके लिए जो है कौन-कौन से लोग एलिजिबल है, मतलब कौन-कौन सा लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं, उनका क्या-क्या क्राइटेरिया है। तो ये सारा टॉपिक को इस वीडियो में लोग कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा ताकि आप हर एक पॉइंट को अच्छे से समझ पाएंगे। क्योंकि जनरली क्या होता है, जब हम कोई फॉर्म भरने के लिए चलते हैं तो उस समय जो हमारे पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं रहता है, नहीं होने की वजह से जो है हमारा फॉर्म जो है ऑनलाइन अप्लाई नहीं हो पाता है, बहुत सारा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो है हर एक चीज़ को हम लोग पहले ही समझ लेंगे कि जब हम रजिस्ट्रेशन करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर जो है हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है, कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या बेनिफिट हमें मिलने वाला है, कितना सब्सिडी मिलेगा, हर एक चीज़ को इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा ताकि आप हर एक चीज़ को अच्छे से समझ पाएंगे। तो मैं आ गया हूँ डेस्कटॉप के स्क्रीन पर, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर है सूर्योदय योजना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और यहाँ पर जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया है, उसमें क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाला है वो यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो है वो रिक्वायर्ड होने वाला है वो यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सूर्योदय योजना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ पर दिया गया है। अब इसमें जो है पहला क्या-क्या दिया गया है कि इससे हम लोग स्कीम का नाम क्या दिया गया है, किनके द्वारा ये स्टार्ट किया गया है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इसमें बेनिफिशरी क्या होने, होने वाला है, उसके बाद लॉन्च, लॉन्च डेट क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट क्या है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे solar rooftop dot G O V dot dot in जो है ये हमारे गवर्नमेंट का ऑनलाइन पोर्टल है, जहां पर आप जा कर के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख रहे होंगे इसी, इसी वेबसाइट पर जो है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना स्कीम जो है वो लागू किया गया है, यानी लॉन्च किया गया है। इसी वेबसाइट के ऊपर है solar rooftop dot G O V dot in, इसके ऊपर जाकर के आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ठीक है, पहला चीज़ तो ये हो गया। दूसरा चीज़ आप यहाँ पर समझ लेते हैं कि यहाँ स्कीम का नाम क्या है। तो स्कीम का नाम यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर दिया गया है PM Suryoday yojana, मतलब ये जो हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा यहाँ पर ये लॉन्च किया गया है। अगर स्टार्टेड बाय, बाय यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो है दिया गया है by prime minister Narendra Modi ji, इनके द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है। इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इनका मतलब मेन फोकस क्या है कि आखिर हम ये जो लॉन्च कर रहे हैं, ये हम सब्सिडी के तौर पे जो हम लोग सोलर पैनल लगवा रहे हैं एक, एक करोड़ घरों में, उसका बेनिफिट हमें क्या मिलने वाला है, उनका रिजल्ट क्या आने वाला है। तो उसका जो है आप, आप यहाँ पर ऑब्जेक्टिव देखेंगे तो दिया गया है to reduce the electricity bill, यानी पावर बिल।
मतलब जो पुअर फैमिली से है, जो मिडिल क्लास फैमिली से है, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरने में उनको कठिनाई हो रही है या फिर करंट का बिल ज़्यादा आ रहा है, तो वहाँ पर जो है इनका मेन मोटो यही है कि अगर उनके घरों के ऊपर अगर सोलर पैनल लगा दिया जाए तो वहाँ पर जो है कुछ हद तक जो है इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है, बिल जो है रिड्यूस हो जाएगा। क्लियर, इनका ऑब्जेक्टिव यही है। और बेनिफिशरी में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो है क्लियरली दिया गया है all poor middle class peoples in the country, मतलब जो हमारे इंडिया में जो गरीब लोग हैं, जो मिडिल क्लास फैमिली है, खासकर उनके लिए जो ये स्कीम लाया गया है। क्लियर। और ये लॉन्च डेट अगर आप देखेंगे तो लॉन्च डेट जो है यहाँ पर 22 जनवरी 2024 को लॉन्च किया गया है, जिस दिन हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब हमारे राम मंदिर को ऑर्गेनाइज कर रहे थे उसी दिन का है और उसी दिन जो है इसको भी लॉन्च किया गया। इसका ऑफिशियल वेबसाइट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इनका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है solar rooftop dot G O V dot in. इसके ऊपर जाकर के आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं how to apply for Pradhan Mantri Suryoday Yojana, मतलब सूर्योदय योजना के लिए हमें कैसे अप्लाई करना है। क्लियर। तो यहाँ पर जो है कुछ पॉइंट्स दिया गया है, उस चीज़ को थोड़ा गौर से आप लोग देखिएगा। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो यहाँ पर गवर्नमेंट ने, ने हमारे लिए जो हम वेबसाइट दिया गया है उस वेबसाइट पर पहले जाना है। जैसा कि solar rooftop dot G O V dot in पर सबसे पहले जाइएगा, ये लिंक है, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जब इस लिंक पे आप क्लिक कीजिएगा तो वहाँ पर जो है एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल करके आएगा, एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होगा, वहाँ पर जो है अपना डिटेल भरना है। डिटेल में क्या क्या रहेगा, जैसा कि अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, enter your information including your name, address, phone number, Aadhaar card number and upload the necessary file. मतलब अगर कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह मांगता है तो ये सब चीज़ आपको अपलोड करना है। जैसा कि आपका नाम हो गया, फ़ोन नंबर हो गया, आधार कार्ड नंबर हो गया, या फिर कुछ नेसेसरी डॉक्यूमेंट है वो हो गया, या फिर मेल आईडी या फिर कुछ होगा, तो जो भी आपका पर्सनल डाटा वहाँ पर पूछा जा रहा है वो आप वो चीज़ जो है आपको वहाँ पर प्रोवाइड करना है। क्लियर। ये सब प्रोवाइड करने के बाद आपको जो है लास्ट में सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट बटन, बटन पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से जो है वहाँ पर लिखा करके आएगा, your registration for the Pradhan Mantri Suryoday Yojana 2024 has been completed successfully. इस प्रकार से जो आपको आ जाएगा वहाँ पर लिखा करके। जब अप्लाई हो गया तो इस टाइप से जो है लिखा करके आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसका एक प्रिंट लेना है। उसमें क्योंकि एप्लीकेशन आईडी जनरेट होता है, अगर वो चीज़ आपके पास रहेगा तो फ्यूचर में जो है आपको काम आने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, for future reference to be sure to write down the application ID. जो भी उसके ऊपर एप्लीकेशन आईडी रहेगा तो उसका प्रिंट लीजिए या फिर लिख करके रख लीजिए, जैसा भी आप, आपको सुविधा हो वैसा करके आप कर लीजिए, या तो प्रिंट ले लीजिए नहीं तो आप नोट करके रख लीजिए। क्लियर। अब यहाँ पर बात करने वाले हैं डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायर होने वाला है इस चीज़ के लिए।
तो यहाँ पर देख सकते हैं डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड फॉर प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना रजिस्ट्रेशन। जब आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए जाइएगा तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट क्या क्या लगने वाला है। तो डॉक्यूमेंट में जो है सबसे पहला आपका जो है रहेगा वो आधार कार्ड रहेगा। उसके बाद आपका जो है उसमें इनकम सर्टिफिकेट भी लगने वाला है। इनकम सर्टिफिकेट कंपलसरी है, क्योंकि गवर्नमेंट जो है यहाँ पर क्लियरली इंस्ट्रक्शन दिया है कि जिस व्यक्ति का आय जो है मिनिमम एक लाख से लेकर के डेढ़ लाख तक का है वही अप्लाई कर सकता है। अगर उससे कम वाला होगा तो अप्लाई नहीं कर सकता। इसलिए वहाँ पर इनकम सर्टिफिकेट नेसेसरी है, ज़रूरी है, ये आपके पास होना चाहिए। यदि नहीं है तो अपने ब्लॉक में जा करके आप इनकम सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। क्लियर? उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट और लगेगा जो आपको यहाँ पर इंडिकेट करेगा कि आप जो है कहाँ रह रहे हैं। ये certificate that prove where are you living, मतलब कहाँ पर रह रहे हैं, कौन सा जगह पर रह रहे हैं, कौन सा गांव में रह रहे हैं, कौन सा विलेज में है, कौन सा सिटी में है, क्या है। जैसा कि हम लोग रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट बनाते हैं ना, बस वो है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर लगने वाला है। मतलब आपका जो है, अगर आप आसान भाषा में समझे तो आपको जो है इनकम सर्टिफिकेट लगेगा, दूसरा जो है आपका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर लगने वाला है। ये दो चीज़ तो मस्ट है, ये दो चीज़ आपको लगने वाला है, ये चीज़ पहले ही ब्लॉक से आपको बनवा लेना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर आपके पास एक होना ज़रूरी है। उसके बाद एक इलेक्ट्रिसिटी बिल आपका प्रीवियस होना चाहिए। जैसा कि आप घर में लाइट जलाते होंगे, आपने तो बिजली लिया, करंट ये लिया होगा, गवर्नमेंट से परचेस किया होगा, तो वहाँ पर जो है हर एक मंथ करंट बिल जनरेट होता है, जैसा कि आप लोग पे करते होंगे, तो आपके पास जो है करंट का बिल होना चाहिए। उसके बाद बैंक का पासबुक आपके पास होना चाहिए, ये भी आपको वहाँ पर लगने वाला है। उसका एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगने वाला है आपका, जिस व्यक्ति के नाम से रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उस व्यक्ति का होना चाहिए। उसके बाद उसके बाद जो है आपके पास जो है राशन कार्ड होना चाहिए। ये सारा डॉक्यूमेंट जो है आपको इस चीज़ के लिए रेडी रखना है, तभी जा करके आपको अप्लाई करना है। क्लियर? अगर इसमें से अगर एक कोई भी डॉक्यूमेंट मिस रहेगा तो अप्लाई नहीं हो पाएगा। क्लियर? अब यहाँ पर देखेंगे कि कौन-कौन सा लोग जो है एलिजिबल है, कौन सा कैटेगरी के लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना, मतलब कौन-कौन जो है इसके लिए एलिजिबल है, क्राइटेरिया क्या-क्या दिया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले दिया गया है ऐसे लोग जो इंडिया, इंडिया में रहते हैं और इंडियन लॉ को फॉलो करते हैं, इंडियन लॉ को जो है परमानेंट फॉलो करते हैं, जैसा कि देख सक-, देख सकते। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट पॉइंट आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे, the Indian candidate must be in Indian nationals by permanent law, मतलब इंडियन गवर्नमेंट के लॉ के हिसाब से जो है, जो व्यक्ति है, जो, अ, व्यक्ति होना चाहिए वो इंडियन होना चाहिए। इंडिया से अगर कोई बाहर से बाहरी लोग हैं तो उनको जो है ये सब्सिडी बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, वो एलिजिबल नहीं है इनके लिए, ठीक है। उसके बाद the applicant yearly income can be up to one lakh या 1.5 लाख, मतलब मिनिमम इनकम जो है एक लाख और डेढ़ डेढ़ लाख, एक, एक लाख से मिनिमम एक लाख डेढ़ लाख तक जो है होना चाहिए। जैसा कि मैंने पहले बताया, अगर इससे कम होगा तो फिर आप जो है एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए। क्लियर? तो मिनिमम जो है जब आप इनकम सर्टिफिकेट बनाइएगा तो वहाँ पर जो आपको ये ध्यान में रखना है कि एक लाख से ऊपर तक का बनाना है, एक लाख से कम आपको नहीं बनाना है। अगर एक लाख से कम बनाइएगा तो यहाँ पर ये बेनिफिट आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, इसीलिए एक लाख से ज़्यादा बनाना है, एक लाख डेढ़ लाख तक का आपको बनवाना है। क्लियर? उसके बाद जो भी आप डॉक्यूमेंट भर रहे हैं वो जो है बिल्कुल करेक्ट भरना चाहिए। वही यहाँ बोल, बोला जा रहा है all necessary paper work has to be filled correctly, मतलब जितना भी डॉक्यूमेंट आप भर रहे हैं वो उसको अच्छे तरह से भरना है, उसमें मिस्टेक आपको नहीं करना है। मिस्टेक अगर कीजिएगा तो वो जो है आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इसलिए आपको कोई भी फॉर्म जो ही भर रहे हैं वो अच्छे से आपको फिल करना है। क्लियर? उसके बाद candidate should not be working in the government at the moment, मतलब जिस कैंडिडेट के नाम से आप फॉर्म भर रहे हैं वो कैंडिडेट जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए, गवर्नमेंट सर्विस में नहीं होना चाहिए। अगर गवर्नमेंट सर्विस में होंगे तो उनको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, इस बात को भी ध्यान रखना है। क्लियर?